<clears throat> कुछ टिप्स दे रहे हैं आपको दिल्ली Japani Park से संबंधित। यदि आप Japani Park Rohini दिल्ली घूमने आते हैं, ट्रैवल करने आते हैं, तो जैसे आप यदि यहाँ आते हैं घूमने के लिए तो थोड़ा सा बहुत बड़ा पार्क है, अच्छा एंटरटेनमेंट कर सकते हैं। यहाँ कोई आपको <clears throat> problem नहीं होगी, आप रिलैक्स से बैठ सकते हैं। यहाँ पर और भी काफ़ी कपल बैठते हैं। Japani Park Rohini Delhi सेक्टर 10 बहुत बड़ा पार्क है, आराम से आप यहाँ पर बैठ सकते हैं। यहाँ के पार्क की सबसे बड़ी खासियत है कि ये सिटिंग के लिए अच्छा है। यहाँ पर हर पार्क के सेक्टर सेक्टर बना रखा है। आप आराम से कपल बैठना चाहो कपल के लिए अलग सेक्टर है, सिंपल हो प्ले ग्राउंड के हिसाब से खेलने आए हो तो अलग सेक्टर है, आप बूढ़े हो तो अलग सेक्टर है। तो इसमें सेक्टर वाइज बना हुआ है। इसमें जिम भी है, पानी पीने का पानी आपको फ्री चाहिए फ्री मिल जाएगा, ख़रीद के पीना है ख़रीद के पीने, इसके लिए शॉप्स बनी हुई है, दुकानें हैं। <clears throat> बच्चे को स्केटिंग साइकिलिंग ये करवाना चाहते हो तो आप Japani Park दिल्ली आ सकते हो, या फिर आप दिल्ली में ही रह रहे हो तो क्रिकेट खेलना है, आपकी छोटी टीम है तो क्रिकेट खेल सकते हो। <clears throat> Romance करना है आपको तो रोमांस के लिए भी अच्छा है। अगर आप हस्बैंड वाइफ हो, मूड ख़राब है तो यहाँ अगर बैठ सकते हो। कपल हो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हो तो भी आप यहाँ पर आ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इतना बड़ा पार्क है, अंदर घुस जाओगे तो एक पानी की बोतल तो चाहिए आपको, तो पानी की बोतल लेकर अंदर घुसे, क्योंकि वापस पानी लेने जाना बहुत दूर पड़ता है। ये पार्क कम से कम 4-5 किलोमीटर के क्षेत्रफल में जैसे बनकर फैला हुआ है, काफ़ी बड़ा पार्क है ये। ऑक्सीजन का काफ़ी अच्छा लेवल है। <clears throat> Delhi के बड़े पार्कों में आता है ये। इसके भी दो हिस्से बने हुए हैं जहाँ पर प्रोग्राम भी होते हैं और यदि आप घूमते हैं तो वो अलग हिस्सा है। एक अच्छा नज़ारा भी है सेल्फी के लिए, अगर आप सेल्फीज़ लेना चाहते हैं और दिन में थोड़ा बहुत आराम भी करना चाहते हैं, खाना खाना चाहते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। यदि आप दिल्ली में ही है तो आसपास है। <clears throat> यदि दिल्ली घूमने आ रहे हैं, आप ट्रैवल करने आ रहे हैं तो एक बार Japani Park न्यू दिल्ली ज़रूर ट्रैवल करें। एडवाइस टाइम है मेरा दोपहर 2 बजे से 8 बजे के बीच, जब भी आपको आना हो तो ज़्यादा बेटर है। लोग देखने को मिलेंगे आपको यहाँ पे। बच्चों के लिए अच्छा प्लेग्राउंड है Japani Park आपके बच्चों के लिए। अगर आप रोहिणी में ही रहते हो तो सेक्टर 10 रोहिणी में आएँ ज़रूर है। 7 बजे आपको यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि फिर अंधेरा हो जाता है और इसके दरवाजे बहुत दूर दूर है, फिर आप ढूंढते रह जाओगे और 10 जनों से पूछोगे। तो इससे बेटर है कि आप 7 बजे तक यहाँ से निकल जाओ, क्योंकि 8 बजे बंद होता है ये, तो काफ़ी दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। तो ये बात आपको पहले ध्यान रखनी है।
आप सिंगल है तो भी आ सकते हैं, आप युगल या कपल है तो भी आ सकते हैं। टॉयलेट वॉशरूम की भी व्यवस्था है यहाँ पर। टॉयलेट वॉशरूम लेडीज़ जेंट्स दोनों है, हर सेक्टर में हर जगह बना हुआ है। और पेटीज़, कुछ आपको कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक, पानी की बोतलें आदि लेनी हो तो इसके लिए <clears throat> हर सेक्टर में अलग अलग शॉप बनी हुई है, तो आप उनका भी आनंद ले सकते हैं। यदि कुछ खाने का आपको इच्छा है तो ख़रीद कर लाकर पार्क में बैठ सकते हैं। जैसे 2 लीटर की कोल्ड ड्रिंक ले आए और आप आकर बैठ गए। <clears throat> यदि आप नए आए हुए हैं दिल्ली में, आप चाहते हैं कि Japani Park रोहिणी दिल्ली घूम के आऊँ एक बार, तो आपके लिए आने के लिए है रोहिणी के जो पूर्व और पश्चिम 2 मेट्रो स्टेशन पड़ गए रोहिणी दिल्ली के, पूर्व और पश्चिम मेट्रो स्टेशन। तो आपको पूर्व आना होगा, पश्चिम छोड़ना होगा, पूर्व की तरफ आना होगा। पूर्व पश्चिम जो पूछ लेना आप सेक्टर 10 के लिए कौन सा मेट्रो रेलवे स्टेशन ज़्यादा बढ़िया है। <clears throat> और आने के बाद में फिर भी आपको 2 किलोमीटर अंदर आना ही पड़ेगा। एक मॉल आता है, उस मॉल से टच में गली जा रही है, आप 10 रुपये देकर आ सकते हैं। पार्क के कम से कम 4, 5, 8 दरवाजे हैं, गिने नहीं है मैंने। वहाँ से आप किसी भी दरवाजे से पार्क में एंटर कर सकते हैं। एक जेट इंजन लगा हुआ है यहाँ पे, हेलीकॉप्टर, यदि सेल्फी लेनी है आपको, यदि दिल्ली का एयरपोर्ट या म्यूज़ियम नहीं देख सकते आप तो यहाँ भी सेल्फी लेकर आनंद ले सकते हैं। Japani park new Delhi Rohini sector 10 में एक बार ट्रैवल ज़रूर करें।